आज का पंचांग आज का रहुकाल सुभे 9 बश कर 43 मिनट से सुभे 11 बश कर 8 मिनट तक रहेगा आज दिशाशूल पूर्व की तरफ रहेगा तो फिलाल इस ओर यात्रा टाल दें तो आज का महा उपाय है आज शनिदेब को नीले रंका फूल अर्पित करें और गरीबों को दान दें तो चलिए फ्रेंड्स अब बात करते हैं राशी फल की राशी फल में सबसे पहली राशी है मेश यानी एरिस मेश राशी वालो अफिस में आज का दिन अनकूल रहेगा आर्थिक पक्ष मजबूत होगा बड़ी कमपनियों के साथ संपर्क बढ़ेंगे वैवाहिक जीवन में आपसी मनमुटाव के थिति पैदा हो सकती है वरिश राशी वालो व्यापारिक कारियों में अच्छे लाब के अवसर प्राप्त होंगे कारिक्षेत्र में मजाक में की गई बातों का कोई गलत मतलब निकाल सकता है दिन भर काम की वजह से ठकान में हैसूस करेंगे बाहर जाने से पहले भगवान के सामने दीपक जला कर मितुन राशी वालो जो लोग पार्टनर्शिप में काम कर रहे हैं उनको मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है इनकम के सोर्स अभी कमजोर रहेंगे स्वभाव में चिड़-चिड़ा पन रहेगा बुजरुगों के कंधों में दर्द की शिगायत रहेगी दिहन रखें करक राशी वालो ओफिस में किसी नई प्रुजेक्ट को हाथ में लेने से पहले विचार विमर्श अवश्य कर रहें सरकारी क्षेतर में जौब कर रहे जातकों पर काम का दवाब रहेगा परिवार में बच्चों की कर्यार को लेकर सोच विचार करेंगे सेहत आपकी ठीक र पाचन से जोड़ी समस्या हो सकती है। के साथ अपनी हर बात शेयर करें, अच्छा महसूस करेंगे। वरश्षिक राशी वालों पारेवारिक रिष्टों में जमीन जायदाद को लेकर दूरी आ सकती है। युवा वरग को रोजगार के नए अवसर प्राप्त होंगे, प्रतियूगी परिक्षा की तयारी कर रहे चात्रों को अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। मन को शांत रखें। मुम राशी वालों आज आपको आर्थिक लाब होगा। शत्रू पर विजय प्राप्त होगी, आपको अपने पार्टनर से कोई गिफ्ट मिल सकता है, परिवार के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा। मीन राशी वालों आज का दिन उतार चड़ाव भरा रहेगा। आर्थिक सिती बिगड़ सकती है, किसी खास व्यक्ती के साथ बिजनिस के बारे में फोन पर बात हो सकती है, परिवार के किसी सदस्य के साथ अनबन हो सकती है। इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राए क कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।